Hello students, good morning. Today I am going to make a video of class 10 <clears throat> part 1 lesson 1. तो बेटा ये हमारा लेसन पार्ट का टॉपिक है लैंड रिसोर्स, ठीक है। जैसे कि आप जानते हैं कि हम लोग रिसोर्स के बारे में पढ़ रहे हैं, तो हमारा सबसे इम्पोर्टेंट और जो ये महत्वपूर्ण रिसोर्स होता है वो हमारा लैंड रिसोर्स है। चूँकि देखते हैं आगे, we live on land, we perform our economic, economic activities on land and we use in it different ways. बेटा हम देखते हैं कि सभी रिसोर्स तो हमारे लिए यूजफुल है, बट लैंड एक ऐसा रिसोर्स है कि अगर ये रिसोर्स नहीं रहेगा तो हम लोग सारे एक्टिविटी, चाहे इकोनॉमिक एक्टिविटी हो, सोशल एक्टिविटीज हो, किसी प्रकार की एक्टिविटीज़ को हम परफॉर्म करने की सोच भी नहीं सकते। क्योंकि लैंड ही ऐसा जगह है जहां हम स्टे करते हैं, जहां हम रहते हैं और और कई प्रकार के जो है वर्क को हम लोग यहाँ पर आ, मतलब करते हैं। जैसे thus land is a natural resource of upper must sorry utmost importance. It support natural vegetation, wild life, wild life, human life, economic activities, transport and communication system. That mean बेटा दुनिया में आप जितने भी वर्क करते हो, आप कि, किसी भी वर्क या एक्टिविटीज़ के बारे में सोच सकते हो तो उसकी कल्पना आप विदाउट लैंड नहीं कर सकते हो, ठीक है। आप सोच सकते हो कि लैंड हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, जो रिसोर्स हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, ओके। तो land is an asset of the finite magnitude, therefore it is the importance to use available land for various purpose with careful planning. जान सकते हैं कि जो हमारा हमारे लिए हर एक एक्टिविटी के लिए जो लैंड है वो कितना इम्पोर्टेंट है और हम इसके बिना कुछ नहीं कर सकते हैं। इसलिए हमें चाहिए कि हम इसका यूज करें, लेकिन कैसे करें, केयरफुल प्लानिंग करके, ताकि हमारे एक ही भी एक्टिविटी की वजह से जो लैंड है वो वेस्ट ना हो और डिस्ट्रॉय ना हो, ठीक है। तो हमें केयरफुल प्लानिंग करनी होगी। तो आप यहाँ देख भी सकते हैं कि इंडिया है land under the variety of relief features, namely mountain, plateau, plateaus, plains and island. तो हमारे इंडिया में जो लैंड की जो वैरायटी है उसे कई रिलीफ फीचर्स आ, आ भी सकता है कि what are the relief features of land. तो आप यहाँ देख सकते हैं कि relief features namely mountains, plateau and plains and island. तो आप यहाँ देख सकते हैं एक डायग्राम बना के इसको दिखाने का प्रयास किया गया है कि हमारा टोटल एरिया जो इंडिया का है उसका 27% जो है आपका प्लेटू है, आप ये देख सकते हैं, और उसका 43% जो है प्लेन्स है और 30% जो है आपका वो माउंटेन्स है। तो हमारा टोटल एरिया जो है इंडिया में जो लैंड रिसोर्स है उसका आपका जो है प्लेन्स केवल 43% है, बाकी 30% माउंटेन्स है, 20% क्या है प्लेट्यू है, ओके।
अब जो नेक्स्ट टॉपिक हमारा है वो है लैंड यूटिलाइजेशन। अब देखते हैं कि हम इस रिसोर्स को कितने तरीकों से यूज करते हैं, ठीक है। हम लोग इसका लैंड का उपयोग जो है किस किस माध्यम से करते हैं या फिर किस लिए करते हैं। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि land resource are use for following purpose, okay. तो सबसे पहला है फॉरेस्ट। आप देखते हैं कि हमारा जो लैंड एरिया जो है उस पर सबसे अधिक या फिर जो है फॉरेस्ट एरिया का कुछ उपयोग होता है। Land not not available for cultivation, और कुछ ऐसे लैंड्स हैं, ऐसे ज़मीन हैं जहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, एग्रीकल्चरल एक्टिविटी नहीं कर सकते हैं, कल्टीवेशन नहीं कर सकते। वैसे में क्या उसको कहते हैं, बैरन एंड वेस्ट लैंड। वो या तो बंजर है या फिर बेकार की ज़मीनें हैं। Land put land put to non agricultural use, और कुछ ऐसे भी ज़मीन है, लैंड्स है जो कि हम एग्रीकल्चर यूज नहीं कर सकते हैं, जैसे बिल्डिंग बनाते हैं, रोड बनाते हैं, फैक्ट्री बनाते हैं, या बहुत सारे कमर्शियल एक्टिविटीज है जिसको हम करते हैं, जिसको हम हम लोग एग्रीकल्चरल यूज में नहीं लाते हैं। नंबर थर्ड है our unculti uncultivated land excluding fallow land, और जो भी ज़मीन है permanent pasture and grazing land, land under miscellaneous trees crops, tree tree crops grow groves. इस तरह से जो है uh, कई कैटेगरियों में इसको डिवाइड करते हैं लैंड को कि हम लोग कैसे कैसे यूज करते हैं। अब यहाँ पर culturable waste land left uncultivated for more than five agricultural years. अब यहाँ पर आती है फेलो लैंड के बारे में, जो परती ज़मीन छोड़ देते हैं, जो यूज करने के बाद हम दो या तीन वर्ष के बाद छोड़ देते हैं उसको, तो उसको बोलते हैं फैलो लैंड या उसको परती ज़मीन बोलते हैं। तो करेंट फैलो यहाँ पर दिया हुआ है करेंट फेलो और अदर देन करेंट फेलो जो है अनकल्टिवेटेड लैंड पास्ट वन या two one to five agricultural years, यानी कि उसको एक या दो, एक या पाँच साल के लिए या फिर मतलब छोड़ देते हैं उसको एक बार फसल ग्रो करने के बाद, ताकि उसकी जो फर्टिलिटी है उसको फिर क्या मेंटेन हो जाए, ओके। अब है net sown net net sown area, area sown more than once in a agricultural year pulse net sown area is known as the gross cropped area. और नेट सोन क्या होता है कि जो प्रत्येक साल, यानी कि यहाँ पर यह area sown more than once in a agricultural year pulse net sown area is known as the gross cropped area, यानी कि नेट सोन एरिया का वो पार्ट जो कि एग्रीकल्चरल ईयर्स में वो यूज होता है उसको बोलते हैं ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया, ओके। अब जो नेट नेक्स्ट टॉपिक हमारा है land use pattern in India. तो हम देखते हैं कि हमारे भारत में जो लैंड यूज करने की जो पैटर्न है वो किस तरह की पैटर्न है। तो हम बता दें कि जो लैंड यूज करने की जो पैटर्न है वो कई बातों पर डिटरमाइन करती है। जैसे यहाँ पर दिया physical factors and such such as topography, climate, soil types as well as human factors such as population density, technological capability and cultural and traditional etc. That means किसी भी कंट्री का जो लैंड यूज होता है तो डिपेंड करता है कि वहाँ की जो फिजिकल फैक्टर्स किस प्रकार है, वहाँ पे क्लाइमेट कैसा है, सॉइल किस प्रकार की वहाँ पर ज़मीन मतलब भूमि है, और जो ह्यूमन फैक्टर्स है जैसे पॉपुलेशन वहाँ कितना है, वहाँ की टेक्नोलॉजी कितनी डेवलपमेंट है, उसकी कैपेबिलिटी क्या है, या फिर और सारी बातें डिपेंड करता है कि हम कैसे जो है लैंड को यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दिया हुआ है total geographical area of India is three point two eight millions of square kilometre, जबकि यहाँ पर जो है इतना स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि जो लैंड जो है अवेलेबल है वर्क करने के लिए केवल 93% अवेलेबल है टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का, क्योंकि क्या है land use reporting of the most of the north east, चूँकि हमारे एरिया कंट्री में कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पर कि लैंड को हम लोग एग्रीकल्चरल में यूज नहीं कर सकते, जैसे आपका यह नॉर्थ ईस्ट जो स्टेट्स है असम को छोड़ करके वहाँ पर, और यहाँ पर ये जम्मू एंड कश्मीर में जो है कुछ पार्ट्स जो है पाकिस्तान और चाइना ने उसको ऑक्यूपाइड कर लिया है। तो इस तरह से जो एरिया जो है केवल हम लोग 93% को ही यूज कर पाते हैं अपने कंट्री में, ओके। अब यहाँ दो डायग्राम बनाया गया है, समझाने का प्रयास किया गया है कि जनरल लैंड यूज कैटेगराइज 1960-61 और यहाँ पर दो कंपेरिजन करने के लिए दो दो का लिया गया है। यहाँ पर है जनरल लैंड यूज कैटेगरीज 2008-9, यानी कि दो ईयर्स में या फिर दो डिफरेंस समय में इस कंपेरिजन करने का प्रयास किया गया है कि लैंड का पैटर्न जो है किस तरह से यूज होता है। तो आप यहाँ देख रहे हैं बेटा कि सबसे अधिक यानी कि fifty five point two six percent जो है वो फॉरेस्ट एरिया नहीं sorry eighteen point one one percent जो है फॉरेस्ट एरिया है। इसके बाद जो है twelve point zero one percent जो है आपका बैरन बैरन लैंड्स है, अन का जो कि यूज नहीं होता है एग्रीकल्चरल लैंड के लिए, क्योंकि वो बंजर है या फिर अनकल्टिवेटेड बेकार प्रति बेकार ज़मीन है। इसके बाद आती है four point nine five percent जो एरिया है वो आपका नॉन एग्रीकल्चरल यूज, जिसमें आपका रोड हो गया, बिल्डिंग्स हो गया, कम इंडस्ट्रीज हो गया, इसमें ऐसे एरिया जो है इसके लिए कितना होता है four point nine five percent, okay. अब कहते हैं कि जो है परमानेंट पास्चर एंड ग्रेजिंग, जहाँ पर हमेशा पशु जो है चरागाह के रूप में यूज होता है, वह है seven point sorry four point seven one percent. उसी प्रकार यहाँ पर पार्ट दिया है area under miscellaneous trees crops and grove, वो आपका है one point one point five zero percent है। और कल्चरेबल वेस्ट लैंड जो है आपका वो है सिक्स पॉइंट थ्री परसेंट। इसके बाद है fallow others than the current fallow land, जो प्रति ज़मीन है वो है आपका three point five zero percent है। उसी प्रकार करेंट फेलो लैंड्स है आपका वो three point seven three point three percent है। और जो नेट सोन एरिया बेटा है वो आपका कितना है forty five point two six percent. तो आप देख सकते हैं कि एक एरिया में कैसे कन्वर्जन किया गया है और आप देख सकते हैं कि किस तरह से चेंजेज हुए हैं आ, आपके समय समय के बदल बदलने के साथ साथ। तो आप यहाँ पर कन्वर्जन का समझ जो है यही बात यहाँ पर इसमें दिखाया हुआ है, तो आप इसको देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा और बाकी आपका जो है और क्लियर समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो पॉइंट्स है, ये जो पॉइंट हम लोग पढ़ेंगे तो बाकी यही बातें लिखा हुआ है किस तरह समय के साथ बदला और क्यों बदला। तो आपको समझ में आ जाएगा कि जैसे जैसे पॉपुलेशन हमारी बढ़ती गई, हमारे रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए हम लोग क्या किए, लैंड रिसोर्स को अदर तरीके से यूज करते गए। तो मेन रीजन यहाँ पर है लैंड रिसोर्स को यूज करने का कि पॉपुलेशन हमारी जो ग्रो होती है, पॉपुलेशन जो हमारा डेवलप होता है, ये संख्या जो बढ़ती है, तो संख्या को रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए हम डे बाय डे क्या करते हैं, लैंड को विभिन्न तरीकों से यूज करते हैं, ठीक है। तो आप इसको देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। और जो हम नेक्स्ट टॉपिक हम कल पढ़ेंगे वो है land degradation and conservation measures, ठीक है। तो हम इसको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ते हैं, तब तक के लिए बाय।